हाँ भाई ज़रा क्वेश्चन नंबर 19 को देखो, अर्थमेटिकल प्रोग्रेशन का। अर्थमेटिकल प्रोग्रेशन का ना आपसे कह रहा, नहीं भाई नहीं भाई, ये quadratic equation का आपसे कह रहा find two consecutive positive integers sum of whose squares is 365। आपको क्या करना है, दो कॉन्सिक्यूटिव नंबर देखने हैं, उनका स्क्वायर करके अगर जोड़ें तो वैल्यू 365 आनी चाहिए। तो ध्यान दो, कॉन्सिक्यूटिव नंबर वो होते हैं जो एक के बाद एक आते हैं। जैसे कि यहाँ 8 के बाद 9 है, 13 के बाद 14 है, 11 के बाद 12 है, 10 के बाद 11 है। तो सारे ही नंबर कॉन्सिक्यूटिव हैं, लेकिन स्क्वायर उनका अगर करके जोड़ा जाए तो 365 आए। तो देख लेते चेक करके कौन सा हो सकता है, कॉमन सेंस लगाओ तो अगर 10 का स्क्वायर करते हैं 100 हो जाएगा और 11 का स्क्वायर 121, तो ये हो जाएगा 221। तो ये तो हो नहीं सकता, 365 चाहिए। तो 10 और 11 से नंबर बड़े होने चाहिए, तो मेरे ख्याल से ये वाला होना चाहिए। अगर 13 का स्क्वायर करेंगे तो आ जाएगा 169, वहीं 14 का स्क्वायर होता है 196। अब 169 में 196 जब ऐड करेंगे तो 5 ही हो जाएगा, और 10 और 6 16 का 6 हासिल लगा 1, 1 और 1 2 और 1 3, 365 आ रहा है, 365, यस। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा करेक्ट। तो आप इस हिसाब से चेक कर सकते हैं, स्क्वायर करो और उनका एडिशन करो, वैल्यू आनी चाहिए 365। ऐसे क्वेश्चन को मेथड से बिल्कुल भी मत करना, छूना भी मत मेथड के नाम पे। आपको hit and trial method he use करना ताकि आपका आंसर सबसे पहले और अच्छे से आ सके।